हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त jaishyan, मैं आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Jaishyan education world पर। और मैं एक बार फिर आपके सामने आया हूं नया टॉपिक लेकर के, जिसका नाम है Future Continuous Tense। चलिए इसकी पहचान की तरफ चलते हैं। इसमें हिंदी वाक्यों के अंत में रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे आदि शब्द आते हैं। अर्थात इसमें ऐसे कार्यों को दर्शाया जाता है जो भविष्य काल में जारी रहेंगे। ठीक है नहीं, भविष्य काल में जारी रहने वाले कार्य को इसमें दर्शाया जाता है। इसकी हेल्पिंग क्या होती है, जिसको हम हिंदी में कहते हैं सहायक क्रिया, will be और शैल बी। जिसकी मेन हेल्पिंग Verb है विल और शैल है, और विल और शैल के बाद हम बी पुट करेंगे। ठीक है, फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट्स आई और वी के साथ हेल्पिंग Verb शैल बी का प्रयोग करते हैं। सेकंड पर्सन सब्जेक्ट यू और third person subjects she, he, it, they, name और थिंग के साथ हेल्पिंग Verb will be का प्रयोग करते हैं। नोट देखिएगा, प्रत्येक सेंटेंस में Verb की 1st form में ing का प्रयोग करते हैं, यानी कि कॉन्टिन्यूस के जितने भी टेंस होते हैं उनके सेंटेंसों में हम Verb की 1st form में ing जोड़ देते हैं। हेल्पिंग वर्ब्स का यूज़ करने के लिए मैंने यहाँ पर टेबल ड्रॉ किया है, आप टेबल देख लेते हैं। इसमें फर्स्ट पर्सन आई और वी, आई को हिंदी में मैं बोलते हैं, वी को हिंदी में हम बोलते हैं। आई के साथ शैल बी का यूज होगा और वी के साथ भी शैल बी का यूज होगा। जैसे मैंने बताया था कि फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट्स आई और वी के साथ हम शैल का यूज करते हैं। आई हमारा सिंगुलर होता है, इसका एग्जाम्पल होगा I shall be going to school. We हमारा प्लूरल होता है तो इसका एग्जाम्पल होगा we shall be going to school. हालांकि Future Continuous Tense में सिंगुलर और प्लूरल का कोई रोल नहीं है, यहाँ सिर्फ फर्स्ट पर्सन और सेकंड और थर्ड पर्सन देखते हैं, उसके अकॉर्डिंग हम हेल्पिंग Verb का यूज करते हैं। ठीक है, अब देखिए कि सेकंड पर्सन, मैंने बताया था सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन सब्जेक्ट के साथ हमेशा हेल्पिंग Verb will का प्रयोग करते हैं। ठीक, तो एग्जाम्पल क्या होगा हमारे पास, you will be going to school. You का मतलब होता है तुम या आप, इसके साथ हेल्पिंग Verb will का प्रयोग हम कर रहे हैं, जो कि हमारा ये सब्जेक्ट होता है, ये सिंगुलर और प्लूरल दोनों होता है। मैं अपनी लास्ट वीडियो में समझा चुका हूँ क्यों होता है। ठीक है, अब आता है थर्ड पर्सन सब्जेक्ट्स, इसमें ही, शी, दे और इट, ये चारों आते हैं। ही को हिंदी में वह बोलते हैं, जिसको हम मेल यानी पुरुष के लिए यूज करते हैं। इसके साथ हम हेल्पिंग Verb will be का यूज करेंगे। ये एक सिंगुलर होता है, इसका एग्जाम्पल होगा he will be going to school. She, she को भी हिंदी में वह बोलते हैं, वह हम यूज़ करते हैं फीमेल के लिए, यानी शी को हम यूज़ करते हैं फीमेल कैंडिडेट्स के लिए, जिसके साथ हेल्पिंग Verb will be का यूज होगा और ये भी एक सिंगुलर सब्जेक्ट्स है। शी के साथ हम क्या यूज करेंगे, She will be going to school, ये इसका एग्जाम्पल होता है। अब देखिए दे, दे को हिंदी में बोलते हैं वे, इसके साथ हेल्पिंग Verb will be का यूज होगा। ये एक प्लूरल सब्जेक्ट है, इसका एग्जाम्पल देखिएगा, they will be going to school. अब आता है इट। इट एक नेचुरल थिंग्स के लिए या फिर किसी वस्तु के लिए भी इसका यूज कर लेते हैं। इसके साथ भी हेल्पिंग Verb will का प्रयोग करेंगे हम, और ये भी एक सिंगुलर सब्जेक्ट है। इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं, इट विल बी रेनिंग। अब आता है अफर्मेटिव सेंटेंस, जिसको हम पॉजिटिव सेंटेंस के नाम से भी जानते हैं। इसका रूल देख लेते हैं। पहले सब्जेक्ट, उसके बाद विल या शैल, विल या शैल में हम उसके बाद बी ऐड कर देते हैं, देन Verb की 1st form में ing, और उसके बाद ऑब्जेक्ट या फिर अदर वर्ड्स। इसका पहला एग्जाम्पल देखिएगा, मैं शाम को कविता लिख रहा हूँगा, लिख रहा हूँगा, जो कि रहा रही कॉन्टिन्यूस की पहचान है और गागी के फ्यूचर की पहचान है। तो सेंटेंस हमारा क्या हुआ, फ्यूचर कंटिन्यूअस। ठीक है, तो कैसे बनाएंगे इसको, सब्जेक्ट है आई, फर्स्ट पर्सन आई, और हमने बताया था फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के साथ हम हेल्पिंग ऑफ शैल का यूज करते हैं। तो क्या लगाएंगे, I shall be writing a poem in the evening, in the evening यानी शाम को। ठीक है, नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारा, वह अपने कपड़े धो रही होगी। वह अपने कपड़े धो रही होगी, कैसे बनाएंगे इसको, she will be washing her clothes, she will be washing her clothes. She यहाँ पर क्या है, थर्ड पर्सन है, थर्ड पर्सन सब्जेक्ट के साथ हम हेल्पिंग Verb will be का यूज करेंगे। ठीक है, एग्जाम्पल नंबर थ्री देखिएगा, आकाश सोमवार को सीमा के साथ शादी कर रहा होगा। ठीक, तो सब्जेक्ट यहाँ थर्ड पर्सन में आता है आकाश। ठीक है, इसका हेल्पिंग विल बी का यूज करेंगे। मैरी में शादी करना होता है, इसमें हमने ing पुट कर दिया, किसके साथ, विद सीमा ऑन मंडे। तो Akash will be marrying with Seema on Monday. Example number चार, अब सूर्य निकल रहा होगा, अब सूर्य निकल रहा होगा, तो कैसे बनाएंगे इसको, नाउ द सन, सब्जेक्ट क्या है इसमें, the sun will be rising, अब सूर्य निकल रहा होगा। एग्जाम्पल नंबर फाइव, हम रात को क्रिकेट मैच देख रहे होंगे, हम रात को क्रिकेट मैच देख रहे होंगे। सब्जेक्ट है हमारे पास वी, जो कि फर्स्ट पर्सन है, फर्स्ट, फर्स्ट, फर्स्ट पर्सन के साथ हम हेल्पिंग Verb शैल का यूज करते हैं। तो कैसे बनाएंगे, we shall be watching cricket match in the night. ठीक है, अब चलते हैं नेगेटिव सेंटेंस की तरफ। नेगेटिव सेंटेंस, इसमें वाक्य के बीच में नहीं शब्द लगकर आता है, नहीं की अंग्रेजी नॉट लगाते हैं। ठीक है, अब इसमें इसका रूल भी देख लेते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग विल या शैल। विल और शैल के तुरंत बाद नॉट का यूज़ करेंगे हम, उसके बाद बी। ये आपको यहाँ ध्यान देना है, जो हमारा नॉट आएगा वो विल या शैल के बाद आएगा, ठीक है, और बी जो आना है वो नॉट के बाद आएगा। मतलब विल बी के बीच में नॉट आएगा और शैल बी के बीच में नॉट आएगा, ठीक है। उसके बाद Verb की 1st form ing और देन ऑब्जेक्ट। अब इससे एग्जाम्पल देख लेते हैं। हेमा खाना नहीं बना रही होगी, हेमा खाना नहीं बना रही, रही कॉन्टिन्यूस गागी के फ्यूचर, तो फ्यूचर कॉन्टिन्यूस और यहाँ नहीं, निगेटिव सेंटेंस, ठीक। सब्जेक्ट है हेमा, हेमा के साथ हेल्पिंग Verb यूज करेंगे विल और नॉट और बी। देखिए यहाँ पर विल भी हम लगाए थे और हमने इनके बीच में नॉट पुट करना है, ठीक है। आपको ये रूल याद रखना है। किसी भी सेंटेंस, कोई भी सेंटेंस अगर हमारा आता है जो हमारी मुख्य हेल्पिंग होती है, हमारी मेन जो हेल्पिंग Verb होती है, जैसे कि विल हो गया, शैल हो गया, हैव हो गया, हैज हो गया, ठीक है। जब भी हम कभी नॉट लगाएंगे तो सिर्फ इन के बाद ही लगाते हैं। जैसे कि हमारे कुछ हेल्पिंग वर्ब्स होती हैं, हैव बीन, ठीक है, हैज बीन। अगर वहाँ भी हम नॉट लगाएंगे तो हैव और हैज के बाद लगाएंगे, जैसे कि हो जाता है हैज नॉट बीन या हैव नॉट बीन, ठीक है। उम्मीद करता हूँ समझ चुके होंगे। तो सेंटेंस बनाइए, Hema will not be cooking the food. हम एग्जाम्पल नंबर <coughs> एग्जाम्पल नंबर 2 देखिएगा। पिताजी कमरे में बैठकर अखबार नहीं पढ़ रहे होंगे, नहीं, नेगेटिव सेंटेंस, ठीक है। सब्जेक्ट क्या है इसमें? Father. The father will not be reading the newspaper in the room, ठीक है। रीड Verb की 1st form, इसमें ing पुट कर दिया है। क्या नहीं पढ़ रहे होंगे? अखबार, जो कि एक ऑब्जेक्ट है, द न्यूज़पेपर, कहाँ पर? इन द रूम, ठीक है। सेंटेंस को बारीकी से समझना है आपको, ताकि आप इसको ईजिली बना सकें और कहीं भी गलती ना हो। एग्जाम्पल नंबर 3 देखिएगा। मैं शाम को टीवी नहीं देख रहा हूँगा, नहीं, ये भी नेगेटिव सेंटेंस है, तो कैसे बनाएंगे? I shall not be, shall not be watching TV in the evening. I first person है, फर्स्ट पर्सन के साथ हम हेल्पिंग और शैल का यूज करते हैं, ठीक है। तो I shall not be watching TV in the evening, ठीक। एग्जाम्पल नंबर 4, हम कल दिल्ली नहीं जा रहे होंगे, नहीं जा रहे होंगे, नेगेटिव सेंटेंस है। सब्जेक्ट है वी, जो कि फर्स्ट पर्सन है, इसके साथ हम हेल्पिंग Verb शैल का यूज करेंगे, तो वाक्य बनेगा, हमारा सेंटेंस बनेगा we shall not be going to Delhi tomorrow. Tomorrow यानी कि आने वाले कल के लिए टुमारो का यूज करते हैं। एग्जाम्पल नंबर 5, वह नदी में नहीं तैर रहा होगा, तो सब्जेक्ट है वह ही, third person, helping Verb will का यूज करेंगे, तो he will not be swimming in the river.
ठीक है दोस्तों, चलते हैं इंटेरोगेटिव यस नो टाइप की तरफ। इंटेरोगेटिव सेंटेंस का पहला पार्ट है इंटेरोगेटिव यस नो टाइप। ठीक है, अब देखिएगा इसे कैसे पहचानते हैं। इसमें हिंदी वाक्यों के शुरू में क्या शब्द लगकर आता है, क्या की अंग्रेजी व्हाट नहीं लगाते हैं, बल्कि सेंटेंस के शुरू में सब्जेक्ट के अनुसार हेल्पिंग वर्ब विल या शैल लगाते हैं। ठीक है, सब्जेक्ट के अनुसार। सब्जेक्ट मतलब अगर फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट है हमारा तो हम क्या करेंगे, शैल लगाएंगे। अगर सेकंड या थर्ड पर्सन सब्जेक्ट है तो हम विल लगाएंगे। ठीक है, जो मैं आपको समझा चुका हूँ। इसको बनाने का जो रूल है, सबसे पहले हम हेल्पिंग लगाएंगे विल या शैल, उसके बाद सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद नॉट अगर सेंटेंस हमारा इंटेरोगेटिव नेगेटिव है तो, फिर देन बी, बी सब्जेक्ट के बाद आएगा, कभी भी पहले नहीं आएगा साथ में इसके। बी की वही स्थिति रहेगी, वही पोजीशन रहेगी जहां वो रहता है। ठीक है, उसके बाद वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म में I N G and then object और लास्ट में क्वेश्चन मार्क तो अवश्य आना ही है। पहला एग्जाम्पल देख लेते हैं, क्या वह नहा रहा होगा, क्या वह नहा रहा होगा, कैसे बनाएंगे? सब्जेक्ट इसमें वह यानी ही है, तो ही के साथ क्या आता है हमारा, हेल्पिंग वर्ब विल आएगी, तो will he be taking a bath. ठीक, एग्जाम्पल नंबर टू देखिएगा, क्या कबाड़ी पुराना सामान खरीद रहा होगा, तो उसको बनाएंगे हम will the junk dealer be purchasing old goods. Example number three, क्या हम छत पर पतंग उड़ा रहे होंगे। यहाँ सब्जेक्ट वी है फर्स्ट पर्सन, तो यहाँ हेल्पिंग शैल का यूज करेंगे हम वी के अकॉर्डिंग। तो सेंटेंस बनेगा shall we be flying the kite on the roof. Example number चार, क्या वहाँ बरसात नहीं हो रही होगी। ये देखो इंटेरोगेटिव यस नो टाइप का नेगेटिव है। ठीक, तो नॉट हम यहाँ पर यूज करने वाले हैं, तो कैसे करेंगे, will it not be raining there, या हेल्पिंग वर्ब विल, उसके बाद सब्जेक्ट हमने यूज किया है यहाँ पर इट, उसके बाद नॉट और फिर बी। ठीक है, देन वर्ब की first form I N G and then object. अब चलते हैं इंटेरोगेटिव डब्ल्यू एच टाइप की तरफ। इंटेरोगेटिव डब्ल्यू एच टाइप की पहचान क्या होती है, इसमें हिंदी वाक्यों के बीच में प्रश्नवाचक शब्द जैसे कब, कौन, कहाँ, कैसे आदि आते हैं। इनकी अंग्रेजी सेंटेंस के शुरू में लगाते हैं। इनकी मतलब कब, कौन, कहाँ, कैसे की अंग्रेजी सेंटेंस के शुरू में आती है। हेल्पिंग वर्ब विल बी और शैल बी का यूज हम करें जो मैं आपको बता चुका हूँ पहले। तो इसको बनाने का रूल क्या होगा, सबसे पहले लगाएंगे क्वेश्चन वर्ड। क्वेश्चन वर्ड क्या होता है, कब, कौन, कहाँ, कैसे की अंग्रेजी। उसके बाद हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट के अनुसार विल या शैल, देन सब्जेक्ट आएगा। उसके बाद अगर सेंटेंस निगेटिव है इंटेरोगेटिव का तो नॉट लगाएंगे सब्जेक्ट के तुरंत बाद। उसके बाद बी और फिर Verb की 1st form में ing और ऑब्जेक्ट, और लास्ट में क्या लगाएंगे, क्वेश्चन मार्क। देखते हैं कुछ एग्जाम्पल। एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट, उसको इस समय कौन बुला रहा होगा। कौन इसमें क्वेश्चन वर्ड है, इसको स्टार्टिंग में लिखेंगे who will be calling him at this time, who will be calling him at this time. Example number two देखिएगा, मैं वहाँ क्यों जा रहा हूँगा। मैं वहाँ क्यों, क्यों क्या है, क्वेश्चन वर्ड। इसको स्टार्टिंग में लेकर आएंगे why shall I, question word plus helping verb plus subject, उसके बाद बी, ठीक है, be going there, why shall I be going there. Example number three देखिएगा, मम्मी उससे क्या बता रही होगी। मम्मी उससे क्या बता रही होगी, तो पहले कहेंगे what will the mother be talking to her, ठीक है ना, what will the mother be talking to her, mummy उसे क्या बता रही होगी, ठीक। एग्जाम्पल नंबर चार, वह पार्टी में गाना क्यों नहीं गा रही होगी। क्यों और नहीं, ये इंटरोगेटिव का नेगेटिव सेंटेंस। तो कैसे बोलेंगे, why will she not be singing a song in the party, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर फाइव, यह छोटी बच्ची शाम को खाना कैसे बना रही होगी। कैसे क्वेश्चन वर्ड है, स्टार्टिंग में आएंगे how will this little girl, how will this little girl be cooking food in the evening, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा Future Continuous Tense ख़त्म होता है और आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जैसा कि आपने देखा, हम इसमें ing का यूज़ कर रहे हैं और ing लगाने का कुछ रूल्स होते हैं, इसकी मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और Present Continuous Tense और Past Continuous Tense पूरे हो चुके हैं। जिस किसी ने वो सेंटेंस की वीडियो नहीं देखी है तो मैं उसका लिंक भी अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां जाकर के आप उस पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। और मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन पर अवश्य क्लिक करना। और मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।